अगला प्रश्न दिया गया है कि वक्रों में से प्रत्येक के अभिलंब के समीकरण ज्ञात कीजिए, जहां पर प्रश्न है वक्र का समीकरण है x equal to a cos cube t और y equal to b sine cube t के बिंदु t पर। तो यहां पर भी हम वही प्रक्रिया करेंगे जो कि हमने पूर्व प्रश्न में किया था। दिया गया वक्र, दिया गया वक्र है x equal to a cos cube t और y equal to b sine cube t। मान लेते हैं कि ये समीकरण एक है। इन दोनों समीकरणों के दोनों पक्षों को t के सापेक्ष हम अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा dx by d t equal to a cos cube t का मिल जाएगा थ्री कॉस स्क्वायर टी और cos t का मिल जाएगा माइनस साइन टी, या फिर हमें मिल जाएगा dx by d t equal to minus three a sine t cos square t और y का t के सापेक्ष तो dy by d t equal to b sine cube का मिल जाएगा थ्री साइन स्क्वायर टी और साइन टी का अवकलन कॉस टी। तो ये आपको मिल गया dy by d t equal to three b cos t और ये साइन स्क्वायर टी। मान लेते हैं कि ये समीकरण दो है और ये समीकरण तीन है। श्रृंखला नियम का उपयोग करके, श्रृंखला नियम से हम dy by D x का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो ये आपको मिल जाएगा dy by d t upon d x by d t. तो यहाँ से हमें मिलेगा dy by d x equal to d y by d t, ये मान three b into cos t into sine square t और डी एक्स का मान, d x by d t का मान minus three a sine t cos square t. देखिए थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से कॉस टी और यहाँ से एक कॉस टी कैंसिल और यहाँ से एक साइन, ये साइन टी और यहाँ से एक साइन टी कैंसिल, तो मिल जाएगा minus b upon a sine t upon cos t और यदि सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus b by a tan t. तो ये d y by d x equal to minus b by a tan t मान के चलते हैं कि ये समीकरण चार है। अब ये हमें जो प्रवणता मिली है ये इसका स्पर्श रेखा की प्रवणता है। तो अभिलंब की प्रवणता अभिलंब की प्रवणता जो हमें मिलेगी, मान लेते हैं कि ये m है, तो अभिलंब की प्रवणता m1 बराबर माइनस वन अपॉन एम ये हमें मिलेगा, क्योंकि अभिलंब और स्पर्श रेखा की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है। तो यहाँ से हमें m1 का मान मिल जाएगा माइनस वन अपॉन और ये minus b by a tan t, solve करने पर माइनस और minus plus a by b और आपको मिल जाएगा कॉट टी। तो अब हम देखते हैं कि अभिलंब का समीकरण, अभिलंब का समीकरण ये y minus y one equal to m into x minus x one से, तो y minus Y one, देखिए यहाँ पर एक बिंदु दिया गया था t, तो यहाँ पर भी आप t का मान रखेंगे तो थीटा के स्थान पर ही हमें t रखना था, तो अल्टीमेटली ये t ही मिलेगा, तो इस वजह से हमने उसको अलग से यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। अब ये y minus y one, y one अर्थात ये बिंदु b sine cube t equal to m, m अर्थात अभिलंब की प्रवणता हमें मिला है a by b cot t और x minus x one, x का मान ये x1 का मान a cos cube t। तो ये अभिष्ट अभिलंब का समीकरण है और यदि इसे और सरल करके लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर आप b का मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो मिल जाएगा बी वाई और minus b square sine cube t equal to a. Cot को हम लिख सकते हैं cos t upon sine t, तो साइन टी को मैं इधर मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ये साइन टी और फिर x के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये x और फिर a cos t का मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे तो a square cos का power four t. Bracket open करके सॉल्व करते हैं और सबको हम लेफ्ट साइड में ले आते हैं, तो या लेफ्ट साइड में नहीं भी लाएंगे तो भी it's okay. यहाँ से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो अल्टीमेटली मिल जाएगा b y sine t minus b square sine का power four t equal to a, a into x cos t minus a square cos का पावर फोर टी। और यही अभिष्ट अभिलंब का समीकरण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित वक्रों पर अभिलंबों के समीकरण ज्ञात कीजिए, जहां पर वक्र का समीकरण दिया गया है two y equal to three minus x square के बिंदु वन वन पर। तो जैसा कि आप जानते हैं कि वक्र का समीकरण दिया गया है और हमें अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना है। तो पहले हम लिखे हैं, तो पहले हम लिखते हैं कि दिया गया वक्र, Two y equal to three minus x square. मान लेते हैं कि ये समीकरण एक है। इस समीकरण का अवकलन करके हमें d y by d x का मान ज्ञात करना है। तो दोनों पक्षों को x के सापेक्ष अवकलन करने पर हमें मिल जाएगा two times d y by d x equal to three तो कांस्टेंट है तो ज़ीरो आ जाएगा माइनस टू एक्स। और आगे जब सरल करेंगे तो टू और टू कैंसिल हो जाएगा, आपको मिल जाएगा d y by d x equal to minus x. मान लेते हैं कि ये समीकरण दो है। अब हम इस वक्र के बिंदु एक एक पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात करते हैं। तो लिखेंगे कि वक्र एक पर बिंदु एक एक पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता, ये जो मान हमें मिला हुआ है d y by d x at that point, ये वन वन पर हमें निकालना है। तो यहाँ पर x के स्थान पर हम ये वैल्यू पुट कर देंगे तो आपको मिल जाएगा माइनस वन। मान लेते हैं कि ये तीसरा समीकरण है। तो अब हमें स्पर्श रेखा की प्रवणता मिल चुकी है, हमें अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना है और अभिलंब का समीकरण ज्ञात करने के लिए उसकी प्रवणता ज्ञात होनी चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं कि दो परस्पर लंबवत रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है। तो ये स्पर्श रेखा की प्रवणता m1 है, तो माना अभिलंब की प्रवणता m1 है, तो प्रश्नानुसार क्या होगा, m into m one equal to minus one, और m का मान है माइनस वन, यहाँ पर पुट कर देंगे तो minus one into m one equal to minus one, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा m one equal to one. तो अभिलंब की प्रवणता हमें मिल चुकी है। अब अभिष्ट अभिलंब, अभिष्ट अभिलंब का समीकरण, दो बिंदु से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण आपको याद है, y minus y one equal to m into x minus x one से कौन से बिंदु से होकर के जा रही है, ये एक एक से होकर जा रही है, तो हमें मिल जाएगा y minus one equal to m, और m किसकी प्रवणता, m अर्थात यहाँ पर ये अभिलंब की प्रवणता के बारे में बात हो रही है, तो ये मिल जाएगा one into x minus x one, और एक्स वन की वैल्यू अगेन वन। तो सॉल्व करने पर आपको मिल रहा है y minus one equal to x minus one, या फिर सरल करने पर आपको मिल रहा है y इक्वल टू एक्स। और इसे और दूसरे रूप में लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं x minus y equal to zero. तो ये अभिष्ट अभिलंब का समीकरण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था।
अवकल त्रुटियाँ एवं सन्निकटन। पूर्व में हम y का x के सापेक्ष अवकल गुणांक परिभाषित कर चुके हैं, अर्थात dy by dx equal to limit delta x tends to zero delta y by delta x तथा dy by dx को प्रतीक माना गया है, न कि dy का dx से विभाजन। यहाँ हम प्रतीकों dx और dy का अर्थ देखेंगे, जिससे कि प्रतीक dy by dx का मौलिक अर्थ तथा dy का dx से विभाजन समान हो। माना y equal to f of x, x का एक फलन है तथा डेल्टा x x में किया गया थोड़ा परिवर्तन है और इसके संगत y में परिवर्तन डेल्टा y है। तब हम यह जानते हैं कि limit delta x tends to zero f of x plus delta x minus f of x upon delta x equal to f dash of x. That implies f of x plus delta x minus f of x upon delta x equal to f dash of x plus epsilon, जहां एप्सिलॉन टेंड्स टू जीरो है जब delta x tends to zero होता है। तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा, ये जो डेल्टा x है इसका हम तिर्यक गुणा कर देते हैं या पक्षांतर कर देते हैं, तब हमें प्राप्त होगा f of x plus delta x minus f of x equal to f dash of x delta x plus epsilon into delta x. तो लेफ्ट हैंड साइड में जो राशि दिखाई दे रही है इसे हम डेल्टा y से रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि f of x plus delta x minus f of x equal to delta y होता है। तो डेल्टा y इक्वल टू हमें मिल जाएगा f dash of x delta x plus epsilon into delta x. मान करके चलते हैं कि यह समीकरण एक है। चूंकि डेल्टा x tends to zero है और एप्सिलॉन टेंड्स टू जीरो और इसका गुणन एप्सिलॉन इंटू डेल्टा x अत्यंत सूक्ष्म होने के कारण छोड़ा जा सकता है या उसकी उपेक्षा की जा सकती है, इसलिए डेल्टा y का मुख्य मान हमें मिल जाएगा delta y equal to f dash of x into delta x. मान करके चलते हैं कि यह समीकरण दो है। यदि डेल्टा x x के मान ज्ञात करने में की गई एक त्रुटि हो, तब समीकरण दो या सूत्र दो से हम y अथवा f of x में त्रुटि डेल्टा y का मान ज्ञात कर सकते हैं, बशर्ते कि त्रुटि डेल्टा x ज्ञात हो। यांत्रिकी, भौतिकी, सांख्यिकी तथा विज्ञान की कई अन्य शाखाओं में त्रुटि सिद्धांत में इस सूत्र का अत्यंत महत्व है। अब हम कुछ अन्य महत्वपूर्ण परिभाषिक शब्द देखते हैं।
निरपेक्ष त्रुटि, x में त्रुटि डेल्टा x निरपेक्ष त्रुटि कहलाती है। सापेक्ष अथवा अनुपातिक त्रुटि, यदि x में त्रुटि डेल्टा x है तब delta x upon x x में सापेक्ष त्रुटि कहलाती है। अब बात करते हैं प्रतिशत त्रुटि की। यदि x में त्रुटि डेल्टा x है तब delta x upon x into hundred x में प्रतिशत त्रुटि कहलाती है। अवकल, यदि फलन y equal to f of x का बिंदु x पर अवकलज f dash of x है तब अवकलज f dash of x तथा वृद्धि डेल्टा x का गुणनफल फलन का अवकल कहलाता है और प्रतीक dy द्वारा निरूपित किया जाता है। तो हम लिखेंगे dy equal to f dash of x delta x। मान लेते हैं कि यह समीकरण तीन है। अब x का अवकल dx equal to dx upon dx into delta x, तो इस प्रकार dx equal to delta x हमें प्राप्त होगा। इस प्रकार स्वतंत्र चर x का अवकल dx चर x में वृद्धि डेल्टा x के बराबर है। हम समीकरण दो को हमेशा इस प्रकार लिख सकते हैं, dy equal to f dash of x into dx या फिर f dash of x equal to dy by dx। अतः अवकलज f dash of x को फलन के अवकल तथा चर के अवकल के अनुपात के बराबर माना जा सकता है। अब हम इसकी क्रियाविधि देखते हैं। स्वतंत्र चर में लघु परिवर्तन के संगत परतंत्र चर में सन्निकट परिवर्तन ज्ञात करने की जो क्रियाविधि है वह कुछ इस प्रकार है। माना x तथा x प्लस डेल्टा x स्वतंत्र चर का मान क्रमशः प्रारंभिक और परिवर्ती मान है, अर्थात x जो है इसका प्रारंभिक मान है और x प्लस डेल्टा x जो है यह परिवर्ती मान है। डेल्टा x ज्ञात कीजिए तथा मान लीजिए कि dx equal to delta x। दिए हुए संबंध से y equal to f of x ज्ञात कीजिए। बिंदु xy पर dy by dx ज्ञात कीजिए। सूत्र dy equal to dy by dx into dx द्वारा dy ज्ञात कीजिए। Y में सन्निकट परिवर्तन डेल्टा y को dy के स्थान पर डेल्टा y रखकर ज्ञात करें। अब चलते हैं अवकल के उपयोग से सन्निकट मान ज्ञात करने की विधि, जो कि कुछ इस प्रकार है।
दिए हुए प्रश्न के अनुसार स्वतंत्र चर x और परतंत्र चर y में फलनक संबंध स्थापित कीजिए। उदाहरण के लिए किसी संख्या का घनमूल ज्ञात करने के लिए हम फलनक संबंध y equal to x का पावर वन बाई थ्री परिभाषित करते हैं। किसी कोण की ज्या ज्ञात करने का फलनक संबंध y equal to sine x है। दिए हुए मान के निकटस्थ x के मान को इस प्रकार लेते हैं कि परिकलन सरलता पूर्वक किया जा सके। उदाहरण के लिए यदि 28 का घात एक बटे तीन का सन्निकट मान ज्ञात करने के लिए हम x बराबर 27 लेते हैं, चूंकि 27 का घनमूल सरलता से ज्ञात किया जा सकता है। दिए हुए मान को x प्लस डेल्टा x द्वारा निरूपित कीजिए। डेल्टा x ज्ञात कीजिए तथा delta x equal to d x रखिए और फिर प्रथम चरण में प्राप्त संबंध से dy by D x ज्ञात कीजिए। दूसरे चरण में माने गए x के मान को प्रतिस्थापित करके dy by D x ज्ञात कीजिए। अब dy ज्ञात करने के लिए संबंध dy बराबर dy by d x into d x का उपयोग कीजिए और डेल्टा y द्वारा dy को प्रतिस्थापित कीजिए। चरण दो में लिए गए x के मान को चरण एक में प्राप्त संबंध में रखकर y का मान ज्ञात कीजिए। तब y का सन्निकट मान कुछ इस प्रकार है, y plus delta y equal to f of x plus f dash of x into delta x। आइए इससे संबंधित कुछ प्रश्न सरल करते हैं जिसमें हम अवकल का उपयोग करके सन्निकटन मान ज्ञात करेंगे। प्रश्न में दिया गया है कि अवकलन के द्वारा निम्नलिखित के सन्निकट मान ज्ञात कीजिए, जिसमें हमें पहला प्रश्न दिया गया है वर्गमूल 401, इसका मान हमें अवकलन के अनुप्रयोग करके ज्ञात करना है। तो पहले हम यह मान करके चलते हैं कि y और इसमें डेल्टा y ऐड करने पर हमें फलन जो मिल रहा है ये x प्लस डेल्टा x मिल रहा है और यही जो मान है हमें ज्ञात करना है। तो इस प्रकार यहां से हम लिख सकते हैं y plus delta y equal to f of x plus delta x equal to square root over 400 plus one. मान लेते हैं कि ये समीकरण एक है। तो यहां से हम यह कंपेयर कर सकते हैं या फिर तुलना करने पर हम लिखेंगे कि x इक्वल टू जो वैल्यू है ये 400 है और डेल्टा x की जो बात की जा रही है इसका मान है एक।
मान लेते हैं कि ये समीकरण दो है। अब चूंकि यहाँ पर हमें वर्गमूल ज्ञात करना है तो पुनः हम यह मान करके चलेंगे कि f of x का जो मान है यह वर्गमूल x के बराबर है। मान लेते हैं कि ये समीकरण तीन है। अब दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो d by d x of f of x equal to आपको मिल जाएगा f dash x equal to ये मिल जाएगा one by two root x. ये मान करके चलते हैं कि ये चौथा समीकरण है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि f of x plus delta x जो है वो लगभग बराबर होता है f of x plus delta x into f dash x के बराबर। तो एफ ऑफ एक्स के स्थान पर हमने माना है कि ये रूट एक्स के बराबर है, तो इसमें x plus delta x रख देंगे तो यहाँ पर जो मान दिया गया है इसमें ये परिवर्तन हो जाएगा। तो square root over x plus delta x और ये इक्विवेलेंट टू आ जाएगा एफ ऑफ एक्स, तो ये root x plus delta x, तो डेल्टा एक्स ही रहेगा। F dash x, f dash x आपको मिल रहा है ये मान, तो one by two root x. अब समीकरण एक, तीन और चार का उपयोग करके हम यहाँ से लिख सकते हैं कि f of x equal to square root x, f dash x equal to one by two root x, ये मान और ये मान, और हमें मिल रहा है f of x plus delta x equal to square root over x plus delta x. तो यहाँ से x plus delta x जो है आप देख पा रहे हैं कि समीकरण एक से हम इसे लिख सकते हैं square root over 400 plus one is equivalent to square root over 400 plus one into one by two root four hundred. तो यहाँ से आप समीकरण दो पर ध्यान दीजिए कि x equal to four hundred है और delta x equal to one है, तो वैल्यू हमने यहाँ पर पुट किया है। अब इसको सरल करते हैं तो ये आपको मिल जाएगा square root over four zero one is equivalent to four hundred का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो मिल जाएगा ट्वेंटी, और फिर अगेन ये one upon two into twenty. तो सॉल्व करने पर square root over four zero one is equivalent to twenty plus one by forty, और इसको सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा twenty plus zero point zero two five. तो इसका मतलब ये कि square root over four zero one की लगभग वैल्यू जो है यह twenty point zero two five के बराबर होगी, और यही हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। तो इस प्रकार हम अवकलन का अनुप्रयोग करते हुए दिए गए राशियों का मान ज्ञात कर सकते हैं या फिर दिए गए राशियों का सन्निकटन मान ज्ञात कर सकते हैं। प्रश्न दिया गया है, यदि एक वर्ग की भुजा 6 सेंटीमीटर से बढ़कर 6.1 सेंटीमीटर हो जाती है तो इसके क्षेत्रफल में सन्निकट परिवर्तन ज्ञात कीजिए। तो जैसा कि आप जानते हैं, वर्ग एक चतुर्भुज है जिसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई बराबर होती है। तो यहाँ पर प्रश्न में दिया गया है कि हर एक भुजा की लंबाई 6 सेंटीमीटर है और 6.1 सेंटीमीटर यदि उसकी लंबाई कर दी जाती है प्रत्येक भुजा की, तो इसके क्षेत्रफल में क्या परिवर्तन होगा ये हमें ज्ञात करना है। तो जैसा कि चित्र में आपको दिखाई दे रहा है कि ये एक वर्ग है जिसकी प्रत्येक भुजा 6 सेंटीमीटर की है। तो लिखेंगे कि दिया गया है, दिया है एक वर्ग की भुजा 6 सेंटीमीटर से बढ़कर 6.1 सेंटीमीटर हो जाती है। तो अभी हम यह मान करके चलते हैं कि माना किसी समय वर्ग की भुजा की लंबाई x centimetre है, तो वर्ग की यदि भुजा की लंबाई x centimetre है तो उसका हम क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। लिखेंगे उसका क्षेत्रफल, मान लेते हैं कि ये a है। वर्ग की वर्ग की भुजा यदि x हो तो उसका क्षेत्रफल होता है लंबाई का वर्ग या लंबाई गुना लंबाई, तो ये आपको मिल जाएगा एक्स स्क्वायर। मान लेते हैं कि समीकरण एक है। अब यदि फलन के भुजा की लंबाई है x, इसमें यदि डेल्टा x की वृद्धि की जाती है तो मान लेते हैं कि इसका क्षेत्रफल जो है ये डेल्टा ए बढ़ जाता है। तो इस तरीके से x के स्थान पर आप लिख सकते हैं x plus delta x का होल स्क्वायर, मान लेते हैं कि समीकरण दो है। अब समीकरण एक के दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर तो आपको मिल जाएगा d a by d x equal to two x. मान लेते हैं कि यह समीकरण तीन है। अब समीकरण दो में देखते हैं। अब समीकरण दो से f of x plus delta x, f of x plus delta x equal to a plus delta a इसको ये डेल्टा लिखेंगे, a plus delta A equal to x plus delta x का होल स्क्वायर। ये भी delta x, small delta x का यूज करेंगे हम यहाँ पर। F of x plus delta x equal to, पहले इसकी लंबाई थी सिक्स और फिर 0.1 सेंटीमीटर इसमें बढ़ाया गया तो ये 6.1 सेंटीमीटर हो गया, तो ये 6.01 का होल स्क्वायर। तो यहाँ से हम यह बोल सकते हैं कि x इक्वल टू सिक्स है और delta x equal to zero point one centimetre है। मान लेते हैं कि ये समीकरण चार है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि क्षेत्रफल में जो वृद्धि है इसे हम delta x into d by d x of A इस तरीके से लिख सकते हैं। अब समीकरण तीन को देखिए, d by d x of A equal to two x, तो यहाँ पर आप लिखेंगे delta x into two x समीकरण तीन से। तो अब मान रख देते हैं डेल्टा एक्स, ये डेल्टा एक्स है तो डेल्टा एक्स क्या है, zero point one, zero point one, फिर टू एक्स, तो टू इंटू एक्स, एक्स की वैल्यू है सिक्स, तो अल्टीमेटली जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो zero point one into twelve solve करने पर आपको मिल जाएगा वन पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो डेल्टा ए इक्वल टू आपको मिल रहा है वन पॉइंट टू और ये आपको मिल जाएगा वर्ग सेंटीमीटर, क्योंकि एक क्षेत्रफल में वृद्धि को प्रदर्शित कर रहा है और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। या इसे आप दूसरे तरीके से अगर अवकलन का अनुप्रयोग किए बिना यदि आप इसे सरल करना चाहते हैं तो आप दूसरे विधि से भी सरल कर सकते हैं। वो ये कि पहला जो क्षेत्रफल है ये छह का वर्ग है और जब इसमें कुछ परिवर्तन हुआ तो मान लेते हैं कि इसका क्षेत्रफल हो गया ए टू, तो ए टू करेंगे तो सिक्स पॉइंट वन का होल स्क्वायर। अब जो डिफरेंस आया है या डेल्टा आया है चेंज, वो क्या मिल जाएगा, A two minus A one. तो अल्टीमेटली जब इसे सॉल्व करेंगे तो आपको डिफरेंस मिल जाएगा वन पॉइंट टू वर्ग सेंटीमीटर का। यदि अवकलन का अनुप्रयोग करके कहा जाए तो हम इस तरीके से करेंगे और डायरेक्टली यदि पूछा जाए तो हम इस तरीके से भी इसको सरल कर सकते हैं। उच्चिष्ट एवं निम्निष्ट, मैक्सिमा एंड मिनिमा। एक फलन y equal to f of x आपको दिया गया है और यह एक अंतराल में कंटिन्यूअस आपको दिखाई दे रहा है। तो अपने प्रांत में फलन एक महत्तम मान और एक न्यूनतम मान को यह प्राप्त करता है। तो चित्र में देखते हैं कि ये एक फलन है y equal to f of x जो कि x और y अक्ष के बीच में है। X अक्ष में हम पांच बिंदु लेते हैं, a, x one, small a, x two और b।
इन सभी बिंदुओं से हम y अक्ष के समांतर रेखा खींचते हैं। तो इस प्रकार आप यह देख पा रहे हैं कि बिंदु A पर फलन जो है वो f of a मान प्राप्त करता है, जो कि इस पूरे अंतराल में सबसे उच्चतम मान है। तो इस उच्चतम मान को इस फलन का उच्चिष्ट कहेंगे। अब बात करते हैं निम्निष्ठ की या मिनिमा की। तो एक फलन एक दिए गए अंतराल में जो सबसे न्यूनतम मान प्राप्त करता है उसे उस फलन का निम्निष्ठ कहते हैं। उस मान से छोटा और कोई मान नहीं हो सकता उस फलन का उस दिए गए अंतराल में। आइए देखते हैं कि इसे किस प्रकार ज्ञात करते हैं या इसका ज्यामितीय अर्थ क्या होता है। उच्चिष्ट एवं निम्निष्ठ, मैक्सिमा एंड मिनिमा। अपने प्रांत में एक फलन एक महत्तम एवं न्यूनतम मान प्राप्त करता है। महत्तम मान, एक फलन f of x अपने प्रांत D में एक बिंदु a belongs to capital D पर महत्तम प्राप्त होता है यदि D में प्रत्येक x के लिए f of a is greater than और equal to f of x, इस स्थिति में f of a प्रांत D में फलन f of x का महत्तम मान अथवा परम उच्चिष्ट मान कहलाता है तथा a फलन f of x का D में महत्तम अथवा उच्चिष्ट बिंदु कहलाता है। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं कि y equal to f of x एक फलन है जो कि x और y अक्ष के बीच में बना हुआ है और उस वक्र से लंबवत रेखाएं खींची गई है x अक्ष पर, जहां पर कैपिटल A से लेकर के कैपिटल B तक की मान हमें दिखाई दे रहे हैं और इस, इस बीच में x1 और x2 भी है और साथ में एक स्मॉल a ऐसा मान भी है, जिसके लिए आप देख पा रहे हैं कि फलन जो है वह उच्चिष्ट मान प्राप्त कर रहा है या फिर उस फलन का वह बिंदु पीक पॉइंट दिखाई दे रहा है। तो इसे हम लिखेंगे कि संलग्न चित्र में x इक्वल टू ए फलन f of x का अपने प्रांत में उच्चिष्ट बिंदु है। F of a फलन f of x का प्रांत में महत्तम या उच्चिष्ट मान है, जो कि चित्र में स्पष्ट दिखाई दे रहा है। F of a is greater than f of x one और f of a is greater than f of x two तथा प्रांत D के अन्य बिंदुओं के लिए भी यह सत्य है।
अब हम बात करते हैं न्यूनतम मान की। एक फलन f of x अपने प्रांत d में एक बिंदु a belongs to d पर न्यूनतम या निम्निष्ठ मान रखता है। यदि प्रत्येक x belongs to d के लिए f of a is less than f of x है, तब इस स्थिति में f of a फलन f of x का d में न्यूनतम मान अथवा परम निम्निष्ठ कहलाता है तथा स्मॉल a फलन f of x का d में न्यूनतम बिंदु कहलाता है। तो जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि y equal to f of x, x और y अक्ष के बीच में एक वक्र है और उससे हमने x अक्ष पर लंबवत रेखाएँ खींची हुई है जो कि कैपिटल A से लेकर के कैपिटल B तक है और यहाँ पर x1, x2 और स्मॉल a भी है। तो इस वक्र का सबसे गहराई वाला जो बिंदु है वह हमें a के स्थिति पर प्राप्त होता है, स्मॉल a की स्थिति पर, जो कि फलन का मान f of a है। तो यही जो बिंदु है यह फलन का न्यूनतम मान है। तो इसे लिखेंगे कि संलग्न चित्र में x equal to a f of x का अपने प्रांत d में न्यूनतम बिंदु तथा f of a न्यूनतम मान है, जो कि चित्र से स्पष्ट है। तो इसे हम लिखेंगे f of a is less than f of x one तथा f of a is less than f of x two, और यह स्थिति प्रांत के अन्य सभी बिंदुओं के लिए भी सत्य है। स्थानीय उच्चिष्ट और स्थानीय निम्निष्ठ, local maxima and local minima. तो पूर्व में हमने यह देखा कि अपने प्रांत में एक फलन के अधिकतम और न्यूनतम मानों को देखा। प्रांत में कुछ ऐसे बिंदु होते हैं जिन पर फलन का मान न अधिकतम होता है और न न्यूनतम, परंतु इन बिंदुओं पर फलन का मान इन बिंदुओं के छोटे सामीप्य में फलन के मानों से या तो कम होता है या अधिक। इस प्रकार के बिंदुओं को स्थानीय उच्चिष्ट या स्थानीय निम्निष्ठ बिंदु कहते हैं। तो आइए देखते हैं स्थानीय उच्चिष्ट या लोकल मैक्सिमा। स्थानीय उच्चिष्ट, एक फलन बिंदु x इक्वल टू ए पर स्थानीय उच्चिष्ट रखता है यदि फलन f of x का x इक्वल टू ए पर मान बिंदु a के लघु सामीप्य में फलन के मानों से बड़ा हो। अन्य शब्दों में यदि h is greater than zero कितना भी छोटा हो का अस्तित्व इस प्रकार हो कि f of x अंतराल a minus h to a, वो यह ओपन इंटरवल है, में वर्धमान तथा अंतराल a से a plus H, यह भी ओपन इंटरवल है, में ह्रासमान हो। तो जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि x और y के बीच में एक फलन y equal to f of x है और उसके बिंदु a f of a पर, उसके लेफ्ट हैंड साइड पर a minus H x अक्ष पर है और उसके राइट साइड पर a plus h x के उस पॉइंट A के राइट हैंड साइड पर है। तो a minus H पर फलन का मान f of a minus h है और a plus h पर फलन का मान f of a plus h है। तो यह बिंदु P के लेफ्ट में जो पॉइंट है उसके सापेक्ष यह पॉइंट वर्धमान है या फिर a minus H से स्मॉल a के बीच में जो फलन है यह वर्धमान दिखाई दे रहा है, अर्थात निरंतर बढ़ता हुआ मान हमें दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार स्मॉल a से लेकर के a plus h तक जो अंतराल है ओपन इंटरवल, इसमें फलन निरंतर ह्रासमान या गिरता हुआ प्रतीत हो रहा है। तो चित्र में फलन f of x का x equal to ए एक स्थानीय उच्चिष्ट बिंदु है तथा f of a एक स्थानीय उच्चिष्ट मान है। स्थानीय उच्चिष्ट को आपेक्षिक उच्चिष्ट या केवल उच्चिष्ट भी कहते हैं। स्थानीय निम्निष्ट या लोकल मिनिमा। एक फलन f of x बिंदु x equal to ए पर स्थानीय निम्निष्ट रखता है। यदि x equal to ए पर फलन का मान a के लघु सामीप्य में फलन के अन्य मानों से छोटा हो। अन्य शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि यदि h is greater than zero कितना भी छोटा हो, इसका अस्तित्व इस प्रकार हो कि फलन f of x अंतराल, यह ओपन इंटरवल है, a minus h to a में ह्रासमान तथा अंतराल यह open interval a to a plus h में वर्धमान हो। तो जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि एक फलन x और y अक्ष के बीच में y equal to f of x है और x अक्ष पर तीन बिंदु हमने लिया a minus H, a और a plus h। उसी प्रकार इन बिंदुओं के संगत फलन पर बिंदु है या उसका मान है f of a minus h, f of a और f of a plus h, यह क्रमशः मान है। तो चित्र में देखिए कि अंतराल a minus H से लेकर के a तक फलन जो है यह डिक्रीजिंग फंक्शन है या ह्रासमान है, फलन निरंतर नीचे गिरता हुआ प्रतीत हो रहा है। इसी प्रकार अंतराल a से a plus h में फलन f of x का मान निरंतर बढ़ता हुआ या ऊपर की ओर उठता हुआ दिखाई दे रहा है, अर्थात इस अंतराल में फलन जो है वर्धमान है।
तो इन दोनों सामीप्य बिंदुओं के कारण या इन दोनों सामीप्य बिंदु की वजह से पॉइंट ए जो है यह स्थानीय निम्निष्ठ कहलाता है या स्थानीय निम्निष्ठ कहलाएगा। चित्र में आप देख सकते हैं कि x equal to ए एक फलन f of x का एक स्थानीय निम्निष्ठ बिंदु तथा f of a स्थानीय निम्निष्ठ मान है। एक स्थानीय निम्निष्ठ मान को आपेक्षिक निम्निष्ठ मान या केवल निम्निष्ठ मान भी कहते हैं। दर्शाए गए फलन y equal to f of x के आलेख की कुछ विशिष्टताएं इस प्रकार है। उच्चिष्ट बिंदु a1, a3, a5 और निम्निष्ठ बिंदु a2, a4 और a6 है। फलन f of x के स्थानीय उच्चिष्ट का मान बिंदुओं x equal to a1, a3, a5 पर है तथा इसके संगत स्थानीय उच्चिष्ट मान f of a1, f of a3, f of a5 है। दूसरी विशिष्टता यह है कि फलन f of x के स्थानीय निम्निष्ठ मान बिंदुओं x equal to a2, a4, a6 पर हैं तथा इनके संगत स्थानीय निम्निष्ठ मान f of a2, f of a4 और f of a6 हैं। दो स्थानीय उच्चिष्ट मानों के बीच एक स्थानीय निम्निष्ठ मान का अस्तित्व होता है। इसी प्रकार दो स्थानीय निम्निष्ठ मानों के बीच एक स्थानीय उच्चिष्ट का अस्तित्व होता है। कुछ बिंदुओं पर स्थानीय निम्निष्ठ का मान कुछ बिंदुओं पर स्थानीय निम्निष्ठ मान फलन के स्थानीय उच्चिष्ट मान से अधिक हो सकता है। चित्र में x equal to A four पर स्थानीय निम्निष्ठ मान x equal to A one पर स्थानीय उच्चिष्ट मान से बड़ा है, अर्थात f of a four is greater than f of a one.
आपने देखा कि उच्चिष्ट और निम्निष्ठ क्या होता है और स्थायी उच्चिष्ट और स्थायी निम्निष्ठ या फिर लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा क्या होता है और इसे किस प्रकार ज्ञात करते हैं। आइए चलते हैं इससे संबंधित प्रश्नों पर, जहां पर इनको हम सरल करेंगे इन अवधारणाओं का उपयोग करते हुए।
प्रश्न दिया गया है कि x के किन मानों के लिए फलन उच्चिष्ट या निम्निष्ठ हैं। इसमें पहला प्रश्न दिया गया है x का घात पांच ऋण पांच x का घात चार धन पांच x का घात तीन धन दस, ये फलन दिया गया है। तो हम लिखेंगे कि माना f of x equal to this, x का power five minus five x का power four plus five x cube plus ten. अब इसका हम अवकलन करते हैं तो f dash x x के सापेक्ष करेंगे तो मिल जाएगा फाइव एक्स का power four minus twenty x cube plus fifteen x square, और दस जो है यह अचर राशि है, उसका अवकलन हमें मिल जाएगा शून्य।
मान लेते हैं कि ये समीकरण एक है, तो उच्चिष्ट या निम्निष्ठ के लिए f dash of x equal to zero होना चाहिए। तो हम लिखेंगे कि एफ ऑफ एक्स के उच्चिष्ट या निम्निष्ठ के लिए f dash x equal to zero होना चाहिए। तो इसलिए फाइव एक्स का power four minus twenty x cube plus fifteen x square equal to zero. आप देख सकते हैं कि तीनों पद में हम पांच को घनिष्ठ निकाल करके कैंसिल कर सकते हैं, तो मिल जाएगा x का power four minus four x cube plus three x square equal to zero. अब इस पूरे समीकरण से आप एक्स स्क्वायर को कॉमन ले सकते हैं, तो मिल जाएगा एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे तो यहाँ आएगा एक्स स्क्वायर फिर minus four x plus three equal to zero. तो ये एक्स स्क्वायर है, एक्स दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य, या तो ये शून्य के बराबर होगा या तो ये पद शून्य के बराबर होगा। तो ये एक वर्ग समीकरण है, इसको सरल करने पर हमें दो फैक्टर मिलेंगे। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर इंटू, इसको सॉल्व करने पर या गुणनखंड करने पर आपको मिल जाएगा x minus one into x minus three equal to zero. तो सरल करने पर आपको मिल जाएगा x equal to zero, x equal to one और x equal to three. आपको इस तरीके से तीन मान मिलेंगे। अब उच्चिष्ट या निम्निष्ट ज्ञात करने के लिए हम एफ ऑफ एक्स मिला था, एफ डैश एक्स मिला है, एफ डबल डैश एक्स यह ज्ञात करेंगे। तो समीकरण एक के दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर, तो समीकरण एक से मैं इस प्रकार लिख रहा हूं, एफ डबल डैश एक्स हो जाएगा जब दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो। अब इसका अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा ट्वेंटी एक्स का power three minus sixty x square plus thirty x. मान लेते हैं कि ये समीकरण दो है। अब उच्चिष्ट या निम्निष्ट ज्ञात करने के लिए एक एक बिंदु को, ये मानों को यहां पर हम रख करके देखते हैं। तो x equal to one पर f डबल डैश एक्स का मान क्या होगा? यहाँ पर x के स्थान पर एक रख करके देखिए तो मिल जाएगा बीस गुना एक का घात तीन, एक, और एक गुना बीस करेंगे तो मिल जाएगा बीस। इसी तरीके से ये ऋण साठ और फिर ये धन दस, बीस और तीस जोड़ेंगे पचास, पचास ऋण साठ करेंगे मिल जाएगा ऋण दस, तो जो कि ऋणात्मक है, जो कि ऋणात्मक है। तो इसका मतलब ये कि f of x, x equal to one पर उच्चिष्ट फलन है।
अभी हमने x equal to one के लिए सॉल्व किया है, similarly x equal to three के लिए सॉल्व करेंगे। तो x equal to three पर f dash double dash x का मान सॉल्व करते हैं तो ये ट्वेंटी इंटू थ्री का क्यूब माइनस सिक्सटी इंटू ये थ्री का स्क्वायर, यहाँ पर हम मान रखते जा रहे हैं, plus thirty into three. Solve करने पर आपको पॉजिटिव वैल्यू प्राप्त होगी। तो यहाँ पर फलन जो होगा वो निम्निष्ठ होगा। तो अतः f of x, x equal to three पर निम्निष्ठ फलन है। तो ये दो बिंदु पर हमने ज्ञात कर लिया, x equal to one पर ये उच्चिष्ट फलन है और x equal to three पर यह निम्निष्ठ फलन है। अब x equal to zero पर हम इसको रख करके टेस्ट करेंगे। X equal to zero पर f डबल डैश x का मान, तो यहाँ पर आप शून्य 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 रखेंगे तो अल्टीमेटली हमको मिल जाएगा शून्य। तो x equal to शून्य हमें मिल रहा है f डबल डैश x, तो इस वजह से हम यह नहीं कह सकते कि यहाँ पर हमें उच्चिष्ट मिलेगा या फिर निम्निष्ठ मिलेगा। तो इस वजह से हम f triple dash x का मान ज्ञात करेंगे। तो समीकरण दो से f triple dash x equal to d by d x of f double dash x, अर्थात इस पद का फिर से अवकलन करना है, तो मिल जाएगा साठ एक्स का घात दो ऋण एक सौ बीस एक्स और धन तीस। अब यहाँ पर हम x equal to zero मान रखेंगे, तो x equal to zero पर f triple dash x का मान यहाँ पर रखेंगे शून्य, यहाँ पर रखेंगे शून्य, और अल्टीमेटली हमें जो मान मिल रहा है यह तीस है, जो कि धनात्मक है। तो इसका मतलब ये कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो कि शून्य के बराबर नहीं है। अब ये शून्य के बराबर नहीं है तो अतः हम x equal to zero पर यह कह सकते हैं कि दिया हुआ फलन न तो उच्चिष्ट है और ना ही निम्निष्ठ है। अतः x equal to zero पर दिया गया फलन ना उच्चिष्ट है और ना ही निम्निष्ठ, और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। फिर इसमें दूसरा प्रश्न दिया गया है कि फलन x minus one into x minus two और x minus three इन सब का प्रोडक्ट है। X के किन मानों के लिए फलन उच्चिष्ट है उच्चिष्ट है और किन मानों के लिए निम्निष्ट, यह हमें ज्ञात करना है। तो इसके लिए आपको दिया गया फलन पहले गुणा करके सरल करना है। इसका मतलब यह कि x minus one into x minus two into x minus three को आप सॉल्व करिए। तो पहले इन दोनों पदों को हम सॉल्व कर लेते हैं। तो x इंटू एक्स करेंगे तो मिल जाएगा एक्स स्क्वायर, फिर x इंटू माइनस टू करेंगे तो माइनस टू एक्स, फिर माइनस एक्स और माइनस और माइनस प्लस टू, और फिर ये है x minus three. अब x minus three का मल्टीप्लाई इस पूरे टर्म के साथ करेंगे तो x into x square x cube, फिर माइनस टू एक्स स्क्वायर, फिर minus x square plus two x. अब फिर माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे, minus three x square minus minus plus six x plus three x और माइनस सिक्स। घातों के घटते हुए क्रम में हम इसे लिखते हैं। पहला घात तीन वाला पद एक्स क्यूब, फिर घात दो वाला पद माइनस टू और ये minus one minus three, minus three minus three तो माइनस सिक्स, ये हो गया माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर। फिर एक घात वाला पद तो ये दो और छः आठ और तीन ग्यारह, तो ये मिल जाएगा ग्यारह एक्स, और फिर अचर पद है ऋण छः। तो इस तरीके से हमें जो फलन प्राप्त हुआ वो है x cube minus six x square plus eleven x minus six. अब दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करते हैं तो मिल जाएगा three x square minus twelve x plus eleven equal to plus eleven. मान के चलते हैं कि ये जो हमें मान प्राप्त हो रहा है ये समीकरण एक है। अब f डबल डैश एक्स ज्ञात कर लेते हैं, अर्थात इस समीकरण एक का दोनों पक्षों के दोनों पक्षों का x के सापेक्ष पुनः अवकलन करेंगे तो ये मिल जाएगा सिक्स एक्स माइनस ट्वेल्व। अब जैसा कि आप जानते हैं कि उच्चिष्ट या निम्निष्ट के लिए f double dash x equal to zero लेकर के हम सॉल्व करते हैं। तो उच्चिष्ट या निम्निष्ट के लिए f dash of x equal to zero इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये मिल जाएगा three x square minus twelve x plus eleven equal to zero. इसे हमें सॉल्व करना है। तो ये देखिए कि यह x में एक वर्ग समीकरण है, सूत्र विधि के द्वारा इसे सरल किया जा सकता है।
तो जैसा कि आप जानते हैं कि वर्ग समीकरण का हल सूत्र विधि के द्वारा x इक्वल टू होता है x equal to minus b plus minus square root over b square minus four a c upon two a. इस सूत्र का उपयोग करके हम सरल करते हैं, जहां पर a एक्स स्क्वायर का गुणांक है, b x का गुणांक है और c अचर पद है। तो minus b plus minus root over b square, तो ये माइनस ट्वेल्व का square minus four a into c upon two a. तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, फिर plus minus square root over ऋण बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस, चार तिया बारह, बारह बारह ग्यारह में एक सौ बत्तीस बटे छः, बारह धन ऋण, फिर से सरल करने पर यहाँ पर आपको वर्गमूल बारह मिल जाएगा बटे छः। तो ये मिल जाएगा बारह धन ऋण तीन, बारह को हम लिख सकते हैं चार गुना तीन और चार का वर्गमूल दो और ये तीन का वर्गमूल तीन ही इस तरीके से ही रहेगा बटे छः। अब अंश और हर में से दो को आप कैंसिल कर सकते हैं, तो ये दो छक्के बारह और दो एक कम दो और फिर ये दो तिया छः। तो इस तरीके से x का जो मान है हमें दो मान प्राप्त हो रहा है। यदि इसे आप स्प्लिट करके लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं x equal to six by three करेंगे तो मिल जाएगा टू और plus minus one by root three. तो रूट थ्री अपॉन थ्री करने पर आपको इस तरीके से ये मान मिल जाएगा। तो यहाँ पर x के दो मान है, जब x equal to two plus one by root three और दूसरा मान है x equal to two minus one by root three. अब इन दोनों मानों को f डबल डैश x पर रख करके देखेंगे, यदि धनात्मक मान मिलेगा तो निम्निष्ठ होगा और ऋणात्मक मान मिलेगा तो उच्चिष्ट होगा। तो लिखेंगे अब x equal to two plus one by root three पर f डबल डैश x का मान, यहाँ पर ये जो फलन है यहाँ पर हमें मान रखना है, तो six into two plus one by root three minus twelve. तो देखिए छः दूनी बारह और यहाँ पर भी बारह, तो अल्टीमेटली जब इसे सरल करेंगे तो छः बटे वर्गमूल तीन मिलेगा, जो कि धनात्मक संख्या है। तो इसलिए फलन जो हमें दिया गया था x equal to two plus one by root three पर निम्निष्ठ है।
अब पुनः x equal to two minus one by root three के लिए इसको आगे टेस्ट करेंगे। अब हम टेस्ट करेंगे x equal to two minus one by root three पर f डबल डैश एक्स का मान। तो यहाँ पर हमें वह मान रखना है six into two minus one by root three minus twelve. Solve करने पर छः दूनी बारह और यहाँ से ऋण बारह दोनों कैंसिल हो जाएंगे और आपको जो मान मिलेगा ऋण छः बटे वर्गमूल तीन, तो जो कि ऋणात्मक मान है। तो जब ऋणात्मक मान मिल रहा है तो इस स्थान पर फलन जो होगा यह उच्चिष्ट होगा। अतः x equal to two minus one by root three पर फलन उच्चिष्ट है। और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि सिद्ध कीजिए फलन x cube minus three x square plus three x plus seven का मान बिंदु x equal to one पर न तो उच्चिष्ट है और न ही निम्निष्ट। तो इस प्रकार के प्रश्न को पहले हम सरल करके dy by D x का मान ज्ञात करेंगे और उच्चिष्ट या निम्निष्ट के लिए dy by d x equal to zero लेकर के हम सॉल्व करेंगे। तो वहां से हमें चर राशि की वैल्यूज मिलेगी और उसे हम d two y by d x square की जो वैल्यू प्राप्त हो रही है उस पर हम रखेंगे। यदि उसके बाद भी अगर शून्य प्राप्त होता है तो हम यह कहेंगे कि इसके उच्चिष्ट या निम्निष्ट के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते। तो इसके बाद हम उसके लिए d cube y by d x cube इसको हम सॉल्व करके देखेंगे और यदि उसका मान शून्य के बराबर नहीं आता है तो हम यह नहीं कह सकते कि ये ना तो उच्चिष्ट है और यह तो, तो यदि इसका मान शून्य के बराबर नहीं आता है तो हम कहेंगे कि फलन इस बिंदु पर ना तो उच्चिष्ट है और ना ही निम्निष्ट। माना y equal to x cube minus three x square plus three x plus seven, दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर dy by d x equal to three x square minus six x plus three. तीनों पदों से आप x को कॉमन ले सकते हैं, x square minus two x plus one. दूसरी बात है d two y by d x square का मान हम ज्ञात कर लेते हैं। तो इस फलन का फिर से अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा सिक्स एक्स माइनस सिक्स, और यहाँ से आप सिक्स को कॉमन लेकर के इस तरीके से लिख सकते हैं। तो उच्चिष्ट या निम्निष्ट के लिए
D y by d x equal to zero लेकर के हम सरल करेंगे। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा three into x square minus two x plus one equal to zero. तो सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा x minus वन का whole square equal to zero, that implies x equal to one one. यहाँ पर हमें पुनरावृत्त मूल मिल रहा है x equal to one, x equal to one. तो अब हम यह टेस्ट करेंगे x equal to one पर d two y by d x square का मान, अर्थात ये जो six into x minus one है वहां पर हम x के इक्वल टू वन पुट करके देखेंगे तो six into one minus one that is equal to zero. तो चूंकि यहां पर x equal to one पर उच्चिष्ट अथवा निम्निष्ठ के विषय में कुछ नहीं कहा जा सकता, अब हम d cube y by d x square d x cube ये ज्ञात करेंगे। इसका मतलब है d by d x of d two y by d x square, ये जो फलन है सिक्स एक्स माइनस सिक्स, इसका फिर से अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा सिक्स। तो इस प्रकार d cube y by d x cube ये तो अचर राशि है, इसका मान x इक्वल टू वन पर भी आपको सिक्स मिलेगा जो कि शून्य के बराबर नहीं है। तो इस प्रकार तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि x इक्वल टू वन पर फलन ना तो उच्चिष्ट है और ना ही निम्निष्ठ है, और यही हमें सिद्ध करने के लिए कहा गया था।